Welcome back to my YouTube channel Advance Yoga by Parasmal Dugad. आप सबका हार्दिक स्वागत है, हार्दिक अभिनंदन है। अभी तक यदि आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, आइकन बटन दबाना ना भूलें, जिससे आपको नित नए वीडियो रोज मिल सके। आज हम थायराइड का वीडियो अपलोड करने जा रहे हैं। विश्व में थायराइड से अनेक लोग ग्रसित है। आइए थायराइड के लिए मैं प्रयोग बताने जा रहा हूँ। सूर्य मुद्रा। थर्ड फिंगर का अग्रभाग अंगूठे के मूल भाग पर, यहाँ हड्डी है, यहाँ पर लगाएं। अंगूठे से दबाव, सेंस, तीनों उंगलियां सीधी रहेगी। इस तरह इस मुद्रा को सूर्य मुद्रा कहते हैं। दोनों हाथ थाई पे रखिए और साथ में डीप ब्रीदिंग, दीर्घ सांस प्रेक्षा का अभ्यास करिए। 40 से 45 मिनट, एक साथ नहीं हो सके तो 15-15 मिनट दिन में 3 बार करिए। इससे आपकी थायराइड इससे कंट्रोल होती है। दूसरी मुद्रा बता रहा हूँ, उदान मुद्रा। इंडेक्स फिंगर का अग्रभाग अंगूठे के अग्रभाग से लगाएं और इंडेक्स फिंगर के नाखून पर मिडल फिंगर का अग्रभाग लगाएं। ये बनती है उदान मुद्रा। थायराइड के लिए ये मुद्रा भी बेहतरीन है। इस मुद्रा का नाम है उदान मुद्रा। फिर आप इस तरह थाई पर हाथ रख सकते हैं। उदान मुद्रा थायराइड के लिए बेहतरीन है, बहुत ही उपयोगी मुद्रा है। इसके अलावा आप कर सकते हैं उज्जयी प्राणायाम। उज्जयी प्राणायाम से थायराइड के स्राव संतुलित होते हैं। गले का ये जो मध्य भाग है इसको संकुचित करेंगे, जीवा के अग्रभाग को तालु से लगाएंगे और श्वास भरते समय गले को जब संकुचित करेंगे तो गले स्वर यंत्र से आवाज आएगी। उस मधुर आवाज को कानों से सुनना है। गले को संकुचित करें, जीवा के अग्रभाग को तालु से लगाएं। इस तरह उज्जयी प्राणायाम आप कर सकते हैं। 5 मिनट 10 मिनट अपनी सुविधा अनुसार कर सकते हैं। इससे थायराइड की बीमारी कंट्रोल होती है। इसके अलावा आइए हम करते हैं घरेलू उपाय। हमारा किचन, हमारी लैब के उपाय भी बहुत उपयोगी है। एक गिलास गर्म दूध में 1 चम्मच हल्दी डाल के उसको पकाइए और सोते समय उस दूध को आप पीजिए। दूसरा नुस्खा है, एक गिलास गाय के दूध में 1 टीस्पून अश्वगंधा का पाउडर डालकर सोने से पहले आप ले सकते हैं। इससे भी थायराइड कंट्रोल होती है।
प्रातःकाल रोज खाली पेट लौकी का जूस एक गिलास पीने से ये बीमारी खत्म होती है। आधा पौना घंटा तक लौकी का जूस लेने के बाद कुछ भी न खाएं। एक और नुस्खा बताने जा रहा हूँ। 2 चम्मच तुलसी के पत्तों का रस, आधा चम्मच एलोवेरा का जूस मिलाकर दिन में 2 बार लें, इससे भी थायराइड कंट्रोल होती है। इसके अलावा एक मुद्रा करें, उपाध्याय मुद्रा। पान से आकृति बनाएं, दोनों हथेलियां ऊपर छत की ओर, गर्दन पीछे की ओर, अपलक दृष्टि से पान की आकृति में से छत को निहारें। ये प्रयोग भी आप नियमित कर सकते हैं। 2 आवृत्ति, 3 आवृत्ति, 4 आवृत्ति कर सकते हैं। इससे थायराइड कंट्रोल होती है। इस तरह ये घरेलू नुस्खे एवं मुद्रा नियमित रूप से करिए तो आपको थायराइड की बीमारी से छुटकारा मिल सकता है। ओम अरहम।